लगातार तीन दिनों से कभी तेज कभी कम बारिश और कभी धूप निकलने के साथ ही मौसम में कभी नमी तो कभी उमस से फसलों में भारी नुकसान हो रहा है। सोमवार को फिर हुई तेज बारिश से क्षेत्र के साथ ही ग्राम बेड़गांव के किसान शिवराम पिता बुधा के खेत में कटे हुए सोयाबीन के ऊपर तेज बारिश हुई, जिससे सोयाबीन पूर्ण रूप से डूब गए। क्षेत्र में पहले ही पीले मोजेक रोग से सोयाबीन पूर्ण रूप से नष्ट हो चुकी है, फिर भी बची हुई सोयाबीन की फसल जैसे तैसे किसान निकालने का प्रयास कर रहा है, मगर लगातार तीन दिनों से भी कभी तेज कभी कम बारिश ने किसानों की आफत और बढ़ा दी है। सरकार को इस ओर ध्यान देकर किसानों की फसल को 100 प्रतिशत नुकसानी में आंकना चाहिए, ताकि किसान इस दोहरी मार को झेल सके, क्योंकि पीला मोजेक रोग और अब आफत की बारिश क्षेत्र का किसान दोहरी मार झेल रहा है।